Hello friends, welcome to Krishna creation. आज मैं आपको 32 साइज में sabyasachi ब्लाउज की पेपर कटिंग तैयार करना बताऊंगी, यानी इसे आप फर्मा भी कह सकते हैं। और आप इस तरह से पेपर पर कट करके रखेंगे तो कभी भी एनी टाइम आप अपना ब्लाउज इजीली कट कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ मैं आपको पहले इसका मेज़रमेंट बता देती हूँ। देखिए लेंथ यहाँ पर मैं ले रही हूँ 13.5, ये रेडी लेंथ है। चेस्ट इसमें है 32 इंच, वेस्ट राउंड यहाँ पर है 28 इंच, शोल्डर यहाँ है 14 और आर्म होल भी 14 है इसमें। अब देखिए यहाँ पहले मैं बैक का पीस कट करूँगी। तो ये जो sabyasachi ब्लाउज़ होता है इसमें आपने फ्रंट का नेक देखा होगा कि ब्रॉड भी होता है और डीप भी होता है। तो फ्रंट में आप जितना चाहें उतना नेक बना सकते हैं, जितना नेक पहनने में आप कंफर्टेबल हों। एक बात। दूसरा, यहाँ पर बैक में अगर हम बोट नेक लेते हैं तो शोल्डर डाउन की प्रॉब्लम नहीं आती है। इसलिए यहाँ पर ये जो पैटर्न मैं बता रही हूँ ये सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल है sabyasachi ब्लाउज के लिए। तो देखिए यहाँ पर पहले हम लेंगे लेंथ, तो 13.5 है तो यहाँ पर लेंथ हम ले लेंगे 14.5। अब यहाँ पर देखिए हमें लेने हैं शोल्डर। तो शोल्डर ये जितने बोट नेक में जितने भी आपके फुल शोल्डर हों उसका आपको हाफ लेना है और सेम आपको sabyasachi पैटर्न में भी करना है, क्योंकि हम पीछे से बोट नेक ही लेंगे। तो यहाँ पर 14 का हाफ मैंने ले लिया है 7 इंच। इसके बाद मैं आर्म होल ले रही हूँ 7 इंच। अब यहाँ से आपको चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। चेस्ट 32 है तो उसका फोर्थ पार्ट होगा 8 इंच। यहाँ से 1.5 इंच हम मार्जिन का ले लेंगे। इसके बाद कमर का निशान है तो कमर यहाँ पर आ जाएगी फोर्थ पार्ट 7 इंच और इसमें 1 इंच की हम डाट लगाएंगे और 1.5 इंच हम मार्जिन का ले लेंगे। तो इस तरह से इन दोनों को मैं मिला लेती हूँ। साइड के निशानों को मैंने मिला लिया है। अब यहाँ पर आपको आर्म होल लेना है, तो ये मैंने 3 इंच पर निशान लगाया और ये हमने आर्म होल ड्रॉ कर दिया। अब इसमें सबसे खास बात है इसका नेक। तो यहाँ पर हम नेक ड्रॉ करेंगे 3.5 पे, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसका नेक थोड़ा सा हम ब्रॉड ही लेते हैं। अब यहाँ से बोट नेक हमको लेना है तो मैं इसकी गहराई ले लेती हूँ 3 इंच और इसमें हम बोट नेक ड्रॉ कर देंगे। अब यहाँ पर हाफ इंच मैंने शोल्डर डाउन के लिए किया, ये देखिए। अब ये सिंपल इसमें ये ब्लाउज हो गया है। अब यहाँ पर हम एक ड्रॉप शेप देंगे, तो 1 इंच का यहाँ से हमने लिया गैप। तो अब आपको देखना है कि नीचे से आपको कितना रखना है। यहाँ हम 4 इंच भी ले लेते हैं, 5 इंच भी ले लेते हैं, या फिर कई लोग यहाँ बिल्कुल 3 इंच लेते हैं। तो जितना भी पहनने में आप कंफर्टेबल हो उतना आप नीचे की ये वाली पट्टी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर ले रही हूँ 4 इंच। अब आपको इन दोनों के बीच में एक ड्रॉप शेप लगाना है। देखिए इस तरह से मैंने ये रखा और ये हमने नीचे का नेक ड्रॉ कर लिया है।
और इसकी जो बीच की डाट होती है वो हम इन दोनों का सेंटर ले लेते हैं। अगर आपको और भी इजी करना हो तो आप शोल्डर के बीच में से यहाँ डाट ले सकते हैं, बिल्कुल सही डाट आएगी आपकी। तो ये हमारा बैक का पीस रेडी हो गया है। अब मैं इसे कट करती हूँ। तो देखिए ये हमारा बैक का पीस हो गया है। अब आपको अगर इसमें शोल्डर और भी कम रखने हो तो आप नेक के यहाँ ब्रॉडनेस बढ़ा सकते हैं। जैसे ये हमने अभी साढ़े तीन इंच का लिया है तो यहाँ पर भी ये साढ़े तीन है। अब ये बनने के बाद हमारा ढाई इंच का यहाँ पर शोल्डर बचेगा, जो पहनने में भी कंफर्टेबल रहता है, इसलिए मैंने इसमें नेक थ्री पॉइंट फाइव इंच का लिया है। अब इसी को रखकर हम अपना फ्रंट पीस कट करेंगे। अगर आपको बैक ओपन बनाना है तो यहाँ पर आपको हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना रहेगा आई हुक की पट्टी के लिए। तो मैं आपको बता रही हूँ फ्रंट ओपन में, इसलिए मैंने यहाँ पर जो फ्रंट का पीस ड्रॉ करूँगी ना उसमें आपको यहाँ पर मार्जिन लेना रहेगा। तो देखिए ये हमने मार्जिन ले लिया। अब आपको सेम इसको एज इट इज़ ड्रॉ करना है। ये देखिए ये हमारा पेपर ड्रॉ हो गया है। यहाँ मैंने नेक का निशान ले लिया है, ये आर्म होल है, ठीक है। अब आपको यहाँ चेंज करना है पहले आर्म होल में, तो यहाँ पर हम फ्रंट की शेप ले लेते हैं। अब आपको यहाँ लेना है नेक। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें नेक डीप लिया जाता है, आप 7.5 या 8 इंच ले सकते हैं। तो 8 इंच तक हमने यहाँ नेक ले लिया है। अब यहाँ पर 3.5 था, अब यहाँ आपको ड्रॉ करना है नेक, ये देखिए इस तरह से। और आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप यहाँ पर अपना फ्रेंच कर्व रखिए। अब देखिए यहाँ पर अब आपको लेना है इसका बस्ट पॉइंट। बस्ट पॉइंट लेने के पहले हम इसमें बेल्ट का निशान लगा लेते हैं। तो बेल्ट आप दो इंच का भी ले सकते हैं, ढाई इंच का भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ढाई इंच का बेल्ट का निशान लगा लेती हूँ। ये मैंने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की है, ठीक है। अब यहाँ से हम लेंगे बस्ट पॉइंट। तो देखिए थर्टी टू चेस्ट है, उसका फोर्थ पार्ट होगा एट इंच और एट में वन इंच हम प्लस करते हैं और हाफ इंच सिलाई का, तो नाइन पॉइंट फाइव इसका ऊपर से निशान आएगा। और यहाँ से हम ये आई हुक की पट्टी वाला मार्जिन छोड़ के लेंगे थ्री पॉइंट फाइव। तो ये जो है इसका बस्ट पॉइंट है। अब आपको यहाँ पर लगानी है डार्ट। तो पहले एक निशान हम लगाएंगे बिल्कुल सीधा। अब आपको इसके दोनों साइड 1.5 1.5 इंच का निशान लगाना है, यानी हम टोटल थ्री इंच की डाट लगाएँगे। तो इसे मैं यहाँ से स्ट्रेट करूँगी और यहाँ से मैं इसे तिरछा मिला दूँ। ये जो पैटर्न मैं बता रही हूँ ये बहुत ही इजी है। आपको एक वन डाट ब्लाउज़ बनाना है और उससे आप अपना sabyasachi ब्लाउज़ बना सकती हैं। तो देखिए अब यहाँ से तो ये है पूरा थ्री इंच, यहाँ से भी ये थ्री इंच है और यहाँ से भी ये थ्री इंच है, यानी ये वाला एक ट्रायंगल हमारे पास आ गया है। ठीक है, क्योंकि सिर्फ इसमें ये एक ही डाट के ऊपर पूरा इसकी फिटिंग डिपेंड करती है, इसलिए हम इसे थ्री इंच की डाट लेते हैं। अब ये जो बस पॉइंट है यहाँ से मैंने एक निशान लिया बिल्कुल सीधा। अब इसे आपको यहाँ मिलाना है, तो देखिए इस तरह से मिला दिया। जैसे प्रिंसेस कट में हम निशान लगाते हैं तो इस तरह से फ्रेंच कर्व रखते हैं, लेकिन sabyasachi में आपको इसे इस तरह रखना है और फ्रेंच कर्व से ये बहुत ईजी हो जाता है। तो एक पार्ट तो आपका ये वाला हो गया, ठीक है। अब यहाँ से ये दूसरा पार्ट है, तो यहाँ ये मैंने बेल्ट लिया है। अब बेल्ट आप थोड़ा सा आगे से हम ऊंचा रखते हैं ना एक साइड से, तो इसे मैंने एक इंच निशान लगा दिया और यहाँ से आपको और यहाँ से हम इसे इस तरह बढ़ा लेंगे। तो ये बेल्ट हमारा ये ऐसे करके ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा पेपर ले लिया है। अब हम कमर का नाप लेंगे, तो यहाँ से ये आ गया 2.2, 2.2 को मैंने यहाँ रखा और कमर है। अब इसके बाद हम 1.5 इंच मार्जिन ले लेंगे, तो ये आ गया। अब यहाँ से आपको यहाँ पर निशान लगाना है। अब मैं इसकी आपको कटिंग करके बताती हूँ। देखिए अब देखिए ये वाला जो बेल्ट आपका ये कट हो रहा है ना, ये ऐसे करके ऐसे पूरा। अब देखिए अब सबसे ज़्यादा ख़ास बात है कि इसे हम दो हिस्सों में कन्वर्ट करेंगे। तो ये जो बीच की लाइन है ये उसका वन हिस्सा है, ये टू पार्ट है और बेल्ट का भी हम थ्री पार्ट निकालेंगे। तो पहले मैं यहाँ से इसे कट करूँगी। देखिए ये वाला जो डाट वाला हिस्सा है ना, इसे हम छुपा देंगे और इसे हम यहाँ ले लेंगे। अब यहाँ पर इसे टेप कर देती हूँ मैं, हमारा मेन हिस्सा हो जाएगा। तो इसे आप अब हल्का सा कर्व दे दीजिए। तो ये आपका फर्स्ट, ये सेकंड पार्ट है और इसके बाद यहाँ से ये जो थर्ड पार्ट है। अब देखिए जो डाट वाला हिस्सा है ना, इसे तो हमें छुपाना है। पहले मैं बेल्ट कट कर लेती हूँ, इसमें से हम ये डाट वाला हिस्सा भी निकाल देंगे।
अब जब हम इस बेल्ट को अपने मेन फैब्रिक पर काटेंगे ना तो इसे ऊपर से शेप ले लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया इसका थर्ड पार्ट। मैं आपको इसे काट कर बता देती हूँ शेप में। तो अब हम एक बेल्ट कट कर लेते हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये हमारा आ जाएगा नाइन इंच का, तो यहाँ से मैंने रखा नाइन इंच। अब एक साइड से हमने लिया था 2.5, तो उसे हम ले लेंगे थ्री इंच और जहाँ से 3.5 था वहाँ से हम ले लेंगे 4 इंच। अब इन दोनों को आपको मिलाना है, लेकिन ये जो इस तरह से शेप नहीं देनी है, आपको शेप इस तरह से देनी है, ठीक है। तो इसे मैं कट कर लेती हूँ। ये देखिए, तो इस बेल्ट का हमने इस तरह से शेप ले लिया और हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। तो ये हो गया आपका थर्ड पार्ट। तो देखिए इस तरह से आपका 32 साइज़ का पेपर पैटर्न तैयार हो गया है। इसमें आपको जब हम मेन फैब्रिक पर कट करते हैं तो यहाँ पर कोई मार्जिन नहीं लेना है, ये एज it is रखना है। प्लस आपका ये वाला जो फर्स्ट पार्ट है उसमें सिर्फ यहाँ से जो सिलाई जाएगी ना, तो आपको यहाँ से हाफ इंच का मार्जिन लेना है और इस वाले पोर्शन में आपको यहाँ से ऊपर से और नीचे से हाफ इंच का मार्जिन लेना है। बेल्ट में तो हमने मार्जिन हाफ इंच ले ही लिया है। तो इस तरह से आपका ये sabyasachi पैटर्न तैयार हो गया है। तो यहाँ पर इसकी पूरी फिटिंग इस डार्ट पर डिपेंड करती है। जब हम इसे यहाँ से अटैच कर देंगे पूरा, तो यहाँ एक बहुत ही अच्छा पफ क्रिएट होगा। और यहाँ पर एक बात और मैं बता दूँ, यहाँ पर हम जो इतना हिस्सा रखते हैं तो उसकी वजह से आपको सिलाई में आसानी रहती है। आप चाहें तो यहाँ पर पूरा बारीक भी कर सकते हैं, उसमें उस कंडीशन में आपको यहाँ पर बेल्ट बढ़ाना रहेगा। तो ये वाला जो पोर्शन है वो आपको अगर आप इस तरह से रखते हैं तो सिलाई में कंफर्टेबल रहता है। तो अगर आप इसका स्टिचिंग वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट में बताएं और इसी के साथ अगर आपको वीडियो में कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसी के साथ वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।